Hello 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 friend, कैसे हैं सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। थर्सडे का दिन है और शाम का बज रहा है साढ़े पाँच और हम लोग जा रहे हैं ज़रा मंदिर, पंडित जी से मिलना है। तो बहुत दिन हो गए थे मंदिर जा गए तो आज मन भी कर रहा था, पंडित जी से बात हुई थी तो उन्होंने बोला था कि आ जाना थर्सडे को। तो थोड़ा सा देख लेंगे क्योंकि इनकी तबीयत ठीक नहीं रहती है। तो ये है चौक कोतवाली का मंदिर और यहाँ के पंडित जी हैं, वो काफ़ी टाइम से हम लोग को जानते हैं, हम लोग उनको जानते हैं। जब वो छोटे थे तब से हम लोग देख रहे हैं। तो आज बुलाया था बृहस्पति के दिन शाम को तो दर्शन भी कर लेते हैं और बजरंगबली के, और उनसे मिल भी लिया हम लोगों ने। तो मिलकर हम लोग दर्शन करके ज़्यादा टाइम रुके नहीं थे। तो पास में ही गोलगप्पे लगाते हैं, बहुत ही फेमस है ये गोल दरवाजे के अंदर। तो वहाँ पे हम लोग गोलगप्पे खा रहे हैं, आ जाइए आप लोग भी गोलगप्पे खाइए। तो ये लेकर आए हैं ज़बरदस्ती, इनको बहुत पसंद है ये सब चीज़ें, मुझे नहीं अच्छी लगती रोड पे खाना, लेकिन इनकी वजह से मुझे भी खाना पड़ता है। तो ये काफ़ी कॉस्टली देते हैं औरों की अपेक्षा, तीस रुपए की प्लेट में छः बताशे देते हैं, लेकिन टेस्टी रहते हैं, हर बताशे में अलग फ्लेवर रहता है। तो ये देखिए बिल्कुल फ्रेश। तो इनको बहुत पसंद है ये गोलगप्पे। ये देखिए कितनी मिर्ची का गोलगप्पा था, हमसे कह रहे थे तुम भी खा लो, लेकिन हमने नहीं खाया। तो इन्होंने खाया और पैक करा के ले जा रहे हैं हम लोग बच्चों के लिए और पापा जी के लिए। तो यहाँ पे करीब सौ रुपए के हम लोगों ने टोटल बताशे लिए। तो ये देखिए उसी के पास में ये चौक चौराहे पे आनंदी माता का मंदिर है, वहीं पर ये स्टॉल लगाते हैं। ये काफ़ी पुराने हैं, इनके पास चाइनीज़ फूड रहता है, स्ट्रीट फूड, तो काफ़ी अच्छा बनाते हैं। तो बेटी को यहीं के फ्रेंच फ्राइज़ खाने थे, तो ये पैक करवा रहे हैं, लेकर लेने गए हैं। तो ये खुनखुन जी कोठी है चौक की, बहुत ही फेमस है। तो वहाँ से वो लेकर फिर हम लोग सब्ज़ी लेने के लिए आ गए। तो मैंने यहाँ पे टमाटर लिए थे, आलू लिए थे और एक दो सब्ज़ी परवल लिए थे, बस इतना ही सामान लिया था हम लोगों ने। तो ये कि ये घर के पास में ही लगाए थे। तो यहाँ से सब्ज़ी वब्जी लेकर हम लोग घर आ गए हैं। तो आज बनाएंगे हम आलू टमाटर और परवल की सब्ज़ी। और इधर ये मूंग की दाल मैंने भिगोई थी क्योंकि इनकी तबीयत ठीक नहीं थी रात में, पेट इनका ठीक नहीं था, तो मैंने सोचा मूंग की दाल ही बना लेते हैं। तो मैं चढ़ा देती हूँ दाल को। तो जब तक ये दाल बनेगी, नमक और हल्दी डालकर चढ़ा देते हैं, सीटी लगा देते हैं। तो इधर ये दाल जब तक होगी तब तक इन लोगों को गोलगप्पे खाने थे, तो मैं गोलगप्पे लगा देती हूँ, क्योंकि हम लोग तो खा के ही आए थे, बस बाबा को और बच्चों को खिलाना था पापा को। तो आ जाइए आप लोग भी गोलगप्पे खा लीजिए। ये लीजिए, सबसे पहले आप खाइए। तो मैं यहाँ गोलगप्पे खिलाकर आ गई थी, सब्ज़ी काटनी थी क्योंकि इन्हीं लोगों को खिलाना था। तो मैं परवल को छील लेती हूँ। वैसे तो छिलका नहीं छीलना चाहिए, लेकिन आजकल लोग कलर करके और केमिकल डाल डाल के सब्ज़ियाँ उगाते हैं तो इसलिए छिलका अवॉइड ही करना चाहिए। तो इसमें मैं ये ढाई सौ ग्राम परवल हैं और इसमें मैं तीन आलू डालूँगी और रसे की सब्ज़ी बनाऊँगी तो इसलिए तीन आलू बहुत हैं, क्योंकि रात में ही डिनर में ही यूज़ करना है। अगर लंच और डिनर दोनों में यूज़ करते तो शायद ब, ना बचती, लेकिन हमें लग रहा है कि बच जाएगी। तो ये आलू आलू है तीन बड़े साइज़ के तो इनको छील लेते हैं और इस तरह से क्यूब में, क्यूब्स में काट लेते हैं। तो बिना प्याज लहसुन की सब्ज़ी बनती है, लेकिन बहुत टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे मैंने आलू को काट लिया है, परवल को भी काट लिया है और ये सारी सब्ज़ी धुली हुई है, लेकिन दोबारा मैं धुल लूँगी थोड़ा सा एक बार हल्के पानी से। और टमाटर को कट कर लेते हैं और इसमें मैं दो हरी मिर्च डालूँगी, क्योंकि मिर्च लग रहा है मुझे बहुत तीखी होगी, इसलिए बच्चे नहीं खा पाएँगे। तो मैंने एक और आधी डेढ़ मिर्ची डाली थी, क्योंकि काटने में ही मुझे लग रहा था काफ़ी तीखी है। तो यहाँ डाल देते हैं ऑयल और झींग और जीरा, हरी मिर्च थोड़ा सा तड़क जाएगी, तुरंत ही टमाटर डाल देंगे। और टमाटर डालने के बाद नमक टमाटर को गलाने के लिए, और इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, ये सब डाल करके थोड़ी देर भून लेंगे। और तो यहाँ पे मैं मसाला भून ही रही थी कि ये आ गए हैं और कितने पसीने से तरबतर हैं और पंडित जी से जो बात हुई है वही सब रिपीट कर रहे हैं।
मतभेद रहता है हम लोग दो लो नदी के दो किनारे हैं समुंदर और इधर।
तो उन्होंने बोला था कि आप दोनों में मतभेद रहता है, तो उसी बात को लेकर हम लोग बातें कर रहे हैं।
वो लिखा है करो।
तो बस यही बातें आप लोग के सामने शेयर कर रहे थे हम लोग।
रूह का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। रूह का कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
नहीं फ़र्क कहाँ पड़ेगा?
तो चलिए देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है जब तक मैंने बात की है। अब इसमें डाल देते हैं आलू और ये परवल और कस के इसको अच्छे से भून लेंगे चला चला के। तो इससे क्या होगा कि टेस्ट तभी आता है जब अच्छे से भून जाए मसाले में आलू और परवल दोनों भून लिए थे। हल्का पानी डालेंगे और इसको सीटी लगा देंगे। तो इधर जब तक वो सब्ज़ी चढ़ी हुई है दूसरी आँच पे, तब तक मैं छौंक लगा लेती हूँ दाल में। तो हींग, जीरा और हरी मिर्च का मैंने तड़का दिया है आज।
और इधर ये सब्ज़ी भी तैयार हो गई थी तो फटाफट से रोटियाँ बना लेते हैं, क्योंकि रात काफ़ी हो गई है। कहीं जाइए तो फिर लेट हो जाता है तो फटाफट से रोटी बना लेते कि बाबा जी को जाना भी है खाकर खाना। तो लेट कर रहे थे, साढ़े नौ बज रहा है। तो इधर मैंने रोटियाँ बना ली हैं। इधर रोटियाँ भी सेक ली थी मैंने और सभी की एक एक दो दो रोटी सेकी है मैंने और उसके बाद फिर मैंने चाय बना दी है और सब्ज़ी में डाल दी हरी धनिया। और ये गाँव का जो मट्ठा मेरी मम्मी लाई थी तो ये देखिए इतना गाढ़ा है और बहुत ही टेस्टी था लाल लाल सा। तो इसमें काला नमक नमक और थोड़ा सा हींग जीरा वगैरह डाला था और काली मिर्च कुटी हुई डालकर मैंने रायता टाइप का बना लिया था। तो ये लीजिए चाय पी लीजिए और इधर मैं चढ़ा देती हूँ चावल। तो अब काफ़ी टाइम हो गया था चाय पिए इन लोगों को तो अब खाना लगा देते हैं। तो आज खाना काफ़ी लेट हो गया है, ग्यारह बज चुका है। क्योंकि मंदिर जाने की वजह से बीच में काफ़ी टाइम डिस्टर्ब हो जाता है। तो ये देखिए दाल कितनी सुंदर लग रही है और खाने में भी बहुत टेस्टी बनी थी। तो इसमें मैंने देसी घी से तड़का लगाया था। तो आ जाइए, खाना लग गया है।
तो आ जाइए, खाना खाइए। दाल है, आलू परवल की सब्ज़ी है, रायता है, रायता क्या मट्ठा है, गाँव का दही और चावल है और रोटी है। तो आइए सभी लोग खाना खाते हैं, सबको खाना खिलाते हैं और इसी के साथ इस ब्लॉग को एंड करेंगे। आशा करते हैं आप सबको ब्लॉग बहुत अच्छे लग रहे होंगे। अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ब्लॉग की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपका हमारा साथ बना रहे। इसी के साथ लेते हैं विदा। आप सब स्वस्थ रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Till then bye bye, love you all, bye.